ये मेरी शादी की मिठाई।
शादी की मिठाई? शादी वादी हो गई क्या तेरी?
हाँ आकाश, मेरी शादी हो गई।
अबे शादी तो ठीक है, लेकिन ये लहंगा चुन्नी पहन के क्यों घूम रही है? क्या कल परसों ही हुई है क्या तेरी शादी?
अरे नहीं नहीं, 2 महीने हो गए मेरी शादी की। तो
तो ड्रेस तो वही की वही है, ये चुन्नी, ये झुमके, कहाँ शादी कर ली तूने?
अरे ड्रेसिंग सेंस देख के तेरे को समझ नहीं आ रहा क्या? इसके जो घर वाले होंगे ना, पिछड़ी सोच वाले होंगे, कहते होंगे लहंगा चुन्नी पहन के घूम, कम से कम 2 साल तक इसको ऐसी जोकर बना के घुमाएंगे ना।
कहाँ करके आई है तू शादी? तू मुझे एक बार ये बता।
मैं राजस्थान में शादी की हूँ।
ओ राजस्थान में।
राजस्थान वो बेंदड़ी।
वो आकाश क्या बोलते हैं, बींदड़ी।
<laughs> अच्छा चल लड्डू तो खिला दे मेरे को।
ये भी अच्छे नहीं लग रहे मुझे तो।
अरे यार इसका लड्डू भी इसी के तरह है, बिल्कुल मीठे भी नहीं है। ढंग के लड्डू तो ले आती हम लोग, जब तेरे को पता है कि तेरे दोस्तों का स्टैंडर्ड कैसा है, फिर भी ऐसे लड्डू लेकर आई है। लड्डू भी इसके इसी के तरह है, बिल्कुल बेकार से, मजा भी नहीं है। लेकिन अन्न का अनादर नहीं करना चाहिए, इसीलिए जबरदस्ती खाना पड़ेगा मेरे को। अच्छी
अरे यार प्रीति, कहाँ ही शादी कर ली तूने। तू अपने आप को देख और तू मुझे देख। मेरे इन-लॉज तो मुझे कभी किसी चीज के लिए मना नहीं करते, यहाँ तक कि देख मुझे वेस्टर्न तरीके से भी रखते हैं, वेस्टर्न कपड़े तक मैं पहनती हूँ, हर तरीके से मुझे छूट मिली है। और तू अपनी हालत देख रही है, ये चुन्नी, ये लहंगा, ये आजकल कौन ही पहनता है। कम से कम तूने इतनी सोच तो लगाई होती कि मैं कहाँ ही शादी कर रही हूँ। तू इसलिए टॉपर थी कॉलेज में। अगर तुझ जैसे टॉपर होते हैं तो अच्छा ही है कि हम टॉपर नहीं थे।
पहली बात तो तेरे को अभी शादी करने की जरूरत ही नहीं थी, इतनी भी क्या जल्दी थी तेरे को शादी करने की। शादी करके हो गई ना तेरी लाइफ स्पॉइल। अब तेरे ससुराल वाले क्या बोलेंगे कि बेटा शादी हो गई है, घर गृहस्थी संभालो, चूल्हा चौका करो, अपने पति को देखो, अपने बच्चों को देखो, यही रह जाएगी तेरी लाइफ। पति को सुबह अजी सुनते हो टिफिन लेके जाओ, बच्चों को बेटा डायपर पहनो, यही करती रहेगी तू पूरा टाइम अब, है ना।
अरे आकाश क्या बातें कर रहे हो, इन सब बातों में कुछ नहीं रखा। चलो यार तुम भी खा लो मिठाई।
Thank you, thank you, हमें तो नहीं चाहिए तेरी ये मिठाई। तेरी तो हालात ही बता रहे हैं कि तू कहाँ ही क्या डिजर्व करती थी। मतलब तू यही चीजें डिजर्व करती थी प्रीति। कभी नहीं सोचा था कि तू भी ऐसी हो सकती है। तेरी सोच कहाँ चली गई? तू तो कितनी ही बोलती थी कि मैं ये करूंगी वो करूंगी, लेकिन हमने कभी नहीं सोचा था प्रीति तेरी हालात ये हो जाएंगी।
अरे गलती इसमें इसकी नहीं है, इसके घर वालों की है, क्योंकि गरीबों की ना मेंटेलिटी यही होती है। अगर ये लोग थोड़ा बहुत मेहनत मुहनत करके अपनी बच्ची को पढ़ा भी देते हैं ना, जैसी लड़की शादी लायक होती है तुरंत उसकी शादी कर देते हैं और फिर अपने साथ साथ अपने बच्चों का फ्यूचर भी बिल्कुल अंधकार में डाल देते हैं। वैसी तेरे घर वालों ने किया है ना, गरीब से थे, कोई अमीर सा लड़का मिल गया होगा, बुढ़ा सा खूसट। मुझे पता है राजस्थानियों में ऐसी होता है भाई, दुगनी उम्र के लौंडे से शादी करा देते हैं, अच्छा खासा पैसा तो होता ही है, लड़की के साथ साथ उसके माँ बाप का भी पेट पलता रहता है। यही किया ना तेरे घर वालों ने भी।
अब तो तू चूल्हे चौके ही करती होगी, रोटियां बनाओ, सुबह हस्बैंड को बना के दो, सारा दिन बच्चों की पोटियां साफ करो, बस यही काम रह गया तेरे पास तो अब।
जैसा तुम लोग सोच रहे हो ना ऐसा कुछ नहीं है, तुम लोग गलत जज कर रहे हो यार।
अच्छा चल ठीक है, हम गलत जज कर रहे हैं, तू बता दे सही क्या है।
क्या मैं ये झूठ बोल रहा हूँ कि तेरा पति तेरे से ज्यादा उम्र का होगा, अधेड़ उम्र का बुढ़ा घूसट होगा, ये झूठ बोल रहा हूँ? या फिर तेरे पति ने तेरे माँ बाप को ज्यादा पैसा नहीं दिया होगा, मैं ये झूठ बोल रहा हूँ? या फिर ये सब छोड़, तेरी सास तेरा ससुर तेरे से अपने पैर दबाते होंगे और पूरा दिन चूल्हे पे मोटी मोटी रोटियां बिलवाते होंगे, ये भी झूठ बोल रहा हूँ ना मैं?
और हस्बैंड तो ऐसा ही होगा मुझे लगता है, जहां तक इसकी हालत देख के, सुबह जाता होगा रात को पी पा के ही आता होगा लुढ़कता हुआ। <laughs>
प्रियंका इनफ,
प्रियंका इनफ इनफ, ठीक है
भाभी, एवरीथिंग is okay?
भाभी, एवरीथिंग is okay. Malinga लग रहा है पूरा मलिंगा।
एक ये गवार खड़ी थी, दूसरा भी आ गया इसके साथ।
प्रियंका बहुत हुआ, तब से बोली जा रही हो, तुम्हें पता है?
क्या हुआ भाभी यहाँ पे, मुझे बताओ। ये लोग शक्ल से तो बड़े कमीने लग रहे हैं, आप इनसे बात कैसे कर रहे हो?
ओह दोस्त है वो हमारी।
दोस्त?
हाँ।
ऐसे दोस्त होते हैं तो ऐसे दोस्तों से अच्छा है ना कि ना दोस्ती रहे तो ही बेहतर है।
Mind your language, okay?
Oh my God, mind your language. ये शायद से भाभी को आपको पहले बोल देना चाहिए था। जैसी आपकी हरकतें हैं ना, वैसी हरकतें हमारे राजस्थान में नहीं चलती। और हाँ, गलत बोलना हमें भी आता है, पर हमारे घर वालों ने ना हमें ऐसे संस्कार नहीं दिए कि किसी की बेइज्जती करो। अगर वो यहाँ पे आई है ना और तुम्हारे पास, तो इसका मतलब उनकी बेइज्जती नहीं करनी। वो इतने दिनों बाद तुमसे मिली है तो उनका आदर और सम्मान करना चाहिए। इतने दिनों बाद कोई दोस्त मिलता है ना तो उसे गले से लगाना चाहिए। तुम लोग यहाँ पे बेइज्जती कर रहे हो और तुम एक लड़की होके एक लड़की की बेइज्जती कर रही हो। क्या सिखाया तुम्हारे घर वालों ने? यही सब सिखाया? या तुम अपने घर पे भी ऐसी बेइज्जती करती होगी, आराम से हंसते होगे खूब?
प्रीति, तुमने हमें यहाँ पे इसलिए बुलाया ताकि तुम अपने देवर से हमारी बेइज्जती करवा सको।
हाँ तो प्रियंका क्या बोल रही थी? मैं गांव की हूँ, गांव में मैंने शादी <clears throat> दोबारा से। हाँ प्रियंका क्या बोल रही थी? मैंने राजस्थान में शादी कर ली, तो क्या प्रॉब्लम है? तुम लोग को पता भी है राजस्थान कितनी अच्छी जगह है, वहाँ के लोग कितने अच्छे हैं। और हाँ, तब से तुम लोग ससुराल वालों का मजाक बना रहे हो। तुम लोग को पता भी है वो लोग कितने अच्छे हैं और कितने भले इंसान हैं। देख लिया ना, इनसे मिल लिए ना, या और भी बताना होगा मुझे? बिना सोचे जाने समझे तब से बोले जा रहे हो। और इस ड्रेस में प्रॉब्लम क्या है? जब तुम्हें मैंने वेस्टर्न ड्रेस पहनने से मना नहीं किया तो तुम कौन होती हो मुझे इंडियन ड्रेस पहनने से मना करने वाली?
Sorry यार प्रीति।
नहीं भाभी, ऐसा है इनका आजकल का जो कल्चर चल रहा है ना, ये लोग बाहर के होते जा रहे हैं और इंडिया का कल्चर भूलते हुए जा रहे हैं। और इन्हें ये नहीं पता कि इंडिया का कल्चर जितना अच्छा है ना उतना कोई कंट्री का भी नहीं है। बाहर के जो लोग हैं ना वो इंडियन कल्चर अपनाते हैं, तुम्हारी तरह उनका कल्चर नहीं अपनाते। शायद तुम्हें समझ में आ भी रहा होगा, क्योंकि जैसी तुम्हारा एटीट्यूड है ना उस हिसाब से तो लगता नहीं है कि तुम्हें कुछ समझ में भी आएगा। और रही बात जहाँ बेइज्जती की, तो बेइज्जती की खुद बेइज्जती नहीं होती, ये ध्यान रखना।
और हाँ, एक चीज और बता दूं, मेरी शादी ना राजवाड़े खानदान में हुई है, ठीक है? नाम तो सुना ही होगा तुम दोनों ने। और हाँ आकाश, क्या बोल रहे थे इस मिठाई के बारे में? तुम्हें पता भी है ये राजवाड़े खानदान की सबसे फेमस मिठाई है, जो तुमने कभी खाई भी नहीं होगी।
और इसका टेस्ट ना सिर्फ राजस्थान के अलावा कहीं नहीं मिलता। तो तुमने जो इसकी बेइज्जती करी है ना, वो तुमने जानबूझ के करी है, क्योंकि तुम्हारी दोस्त ने राजस्थान में शादी करी है। और जो तुमने मेरी भाभी से बोला है ना अभी, इतनी देर में तो मैं तुम्हें गायब कर देता, पर तुम मेरी भाभी के दोस्त हो, इसीलिए तुम अभी जिंदा हो। ये बात याद रखना, हमें ना अपने घर के बहन बेटियों की ना हिफाजत करनी आती है। चलिए भाभी, इन लोगों के क्या ही मुंह लगना।
हाँ अजगर, चलती हूँ। और हाँ प्रियंका, कभी भी किसी को ना इस तरह से इंसल्ट मत करना, उसके कपड़ों को देखकर जज मत करना। ये कपड़े हमारी पहचान है भारतीय संस्कृति की, और हमें भारत की कल्चर को अपनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए।
और बाकी मिलते हैं बाद में कभी किसी मोड़ पे, जब तक के लिए गड़ी खम्मा।
घनी खम्बा।